नमस्कार, पंडित ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसे उपाय लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, आज हम बात करेंगे धनु राशि के बारे में। धनु राशि वाले लोगों का November 2018 का महीना कैसा जाएगा। दोस्तों, आज हम जिस राशि के बारे में बता रहे हैं वह राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। November के महीने में राशि परिवर्तन कर रहे ग्रहों के बारे में। दोस्तों, इस महीने में दो ग्रह अपनी चाल बदल रहे हैं। 6 नवंबर को मंगल मकर राशि को छोड़कर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। आपके लिए मंगल दूसरे भाव से निकलकर तीसरे भाव में आ जाएंगे। 16 नवंबर को सूर्य तुला राशि को छोड़कर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। आपके लिए सूर्य ग्यारहवें भाव से निकलकर बारहवें भाव में आ जाएंगे। इसके अतिरिक्त राहु कर्क राशि में आपके आठवें भाव में रहेंगे। केतु मकर राशि में आपके दूसरे भाव में, शनि धनु राशि में आपके प्रथम भाव में रहेंगे और शुक्र पूरे महीने तुला राशि में आपके ग्यारहवें भाव में लाभ स्थान पर रहेंगे। बुध और बृहस्पति पूरे महीने वृश्चिक राशि में आपके बारहवें भाव में रहेंगे। इसके अतिरिक्त चंद्रमा हर दो से ढाई दिन में राशि परिवर्तन करते हैं, जिसकी जानकारी आपकी दैनिक राशिफल से ले सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं विस्तार से। दोस्तों, आपकी राशि के स्वामी ग्रह बृहस्पति देव इस महीने वृश्चिक राशि में अपने मित्र की राशि में आपके बारहवें भाव में रहेंगे। दोस्तों, बारहवां भाव बृहस्पति से जोड़ा जाता है। बृहस्पति को बारहवें भाव में अच्छा माना जाता है। दोस्तों, बृहस्पति इस महीने वृश्चिक राशि में आपके बारहवें भाव में रहेंगे, जो आपको कई तरीके के शुभ परिणाम देंगे। आपका हौसला इस महीने में बुलंद रहेगा। आप इस महीने में खूब सारी धार्मिक यात्राएं भी कर सकते हैं। आप इस महीने दूसरों की मदद करने को तैयार रहेंगे। आपके अंदर एक पॉजिटिव सोच बनी रहेगी। दोस्तों, विदेश से व्यापार करने वाले को इस महीने में मुनाफा होगा। जो लोग विदेश में जाकर बिजनेस करते हैं उन्हें इस महीने में प्रॉफिट होगा। जो लोग विदेश जाकर जॉब करना चाहते हैं उनके काम इस महीने बन सकते हैं। जो लोग या जो स्टूडेंट्स विदेश में जाकर अपनी शिक्षा को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिनके वीजा अभी तक नहीं लगे हैं, उनके मन की इच्छाओं की पूर्ति इस महीने हो सकती है। दोस्तों, इस महीने आपके लिए खूब सारी यात्राओं का योग बनेगा। आपको अपने कारोबार से खूब सारा फायदा होगा। वैवाहिक जीवन भी मधुर रहेगा। पारिवारिक रिश्तों में भी मिठास आएगी। दोस्तों, बात करते हैं शुक्र की। शुक्र पूरे महीने तुला राशि में आपके ग्यारहवें भाव में लाभ स्थान प्राप्त करेंगे। अपनी राशि में रहकर शुक्र लाभ स्थान में रहकर शुक्र आपको लाभ दिलाएंगे, आपके लाभ को बढ़ा देंगे। आपको अपने कारोबार से फायदा होगा।
आपको मित्रों की संख्या इस महीने बढ़ सकती है। लव लाइफ बहुत बेहतर बनेगी। वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी। नए नए रिश्ते बनने की संभावना है। जिन्हें आप चाहते हैं, जिन्हें आप पसंद करते हैं, उन्हें अपने दिल की बात इस महीने बोल सकते हैं। आपको बड़ी कामयाबी इस महीने हासिल होगी। अपने मित्रों से आपको फायदा होगा। अपने मित्रों की मदद से आपके कुछ बड़े इंपॉर्टेंट काम भी इस महीने बनेंगे। दोस्तों, इस महीने में आपको अपनी बड़ी उम्र के लोगों से भी फायदा होगा। आपको अपने लाइफ पार्टनर का पूर्ण सहयोग पर्याप्त होगा। आपका लाइफ पार्टनर आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेगा। आपके मन की इच्छाओं की पूर्ति इस महीने होगी। दोस्तों, इस महीने में नए रिश्ते बनने की भी संभावनाएं हैं। दोस्तों, इस महीने में आप देखेंगे कि संतान पक्ष से भी आपको फायदा होगा। दोस्तों, अपने संतान की तरक्की को देखकर आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपको अपने संतान पक्ष की तरफ से कई तरह की सुखों की प्राप्ति भी हो सकती है। आप अपने बच्चों की संगति को एंजॉय करेंगे। दोस्तों, महिलाओं के लिए यह समय शुभ रहेगा। महिलाओं को कई तरीके के शुभ अवसर इस महीने में प्राप्त होंगे। शॉपिंग करने के कई मौके आपको इस महीने में मिलेंगे। आपको अपने लाइफ पार्टनर से खूब सारा प्यार इस महीने में मिलेगा। दोस्तों, बात करते हैं बुध की। बुध वृश्चिक राशि से आपके बारहवें भाव में पूरे महीने रहेंगे, जो आपके खर्चों को बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे। इस महीने में आप कई फिजूल के कामों में भी खर्च करेंगे। कई तरह के फिजूल के कामों में भी आप अपना समय व धन बर्बाद कर सकते हैं। आपको इससे बचना चाहिए। व्यापार के लिए बड़ा धन का निवेश इस महीने में ना किया जाए। अगर आप करना चाहते हैं तो आपको संभल कर चलना चाहिए। कुछ जल्दबाजियां आप गलत फैसला ले सकते हैं। बड़े फैसले लेने से पहले घर के बड़ों की सलाह जरूर लें। किसी भी तरीके की जल्दबाजी ना करें। अपने काम में बड़े बदलाव के बारे में ना सोचें। जॉब करने वाले इस महीने जॉब में बदलाव करने के बारे में ना सोचें। आपके ऊपर काम का अधिक प्रेशर इस महीने पड़ सकता है। आपको इस महीने धैर्य से चलना पड़ेगा। थोड़ा संभल कर आपको इस महीने चलना पड़ेगा। दोस्तों, अगर हम स्वास्थ्य की बात करें तो सेहत में इस महीने सुधार आएगा, लेकिन फिर भी आपको खाने पीने का ख्याल आपको इस महीने रखना पड़ेगा। पेट से संबंधित सारी परेशानियां आपको इस महीने तंग कर सकती हैं। मांसपेशियों में खिंचाव आना, नसों में खिंचाव आना, इस महीने की परेशानियां आपको इस महीने में रह सकती हैं। दोस्तों, इस महीने में आंखों से जुड़ी परेशानियां या आपको एलर्जी हो सकती है। अधिक धूप में घूमने से या धूल मिट्टी में घूमने से आपको बचना चाहिए। सूर्य इस महीने 16 नवंबर को राशि परिवर्तन करेंगे। दोस्तों, सूर्य की स्थिति आपको इस महीने मिली जुले परिणाम देगी। सरकारी कामों में आ रही बाधाएं आपकी समाप्त होंगी। 16 नवंबर तक का समय आपके लिए बेहतर रहेगा। उसके बाद आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ लोग आपकी छवि खराब करने का प्रयास कर सकते हैं। अपने पिताजी से रिश्तों में कड़वाहट आ सकती है। 16 नवंबर के बाद आपको अपने स्वभाव में क्रोध बढ़ता हुआ नजर आएगा। आपको धैर्य रखना चाहिए। आपकी वाणी में भी क्रोध बढ़ेगा। अपनों की गलतियों की नजरअंदाज कर कर चलना पड़ेगा। 6 नवंबर से मंगल राशि परिवर्तन करेंगे, जिसकी वजह से आपके मतभेद भाई बहन के साथ रह सकते हैं।
आपको इस महीने में लड़ाई झगड़ों से दूर रहना चाहिए। यात्राओं में सावधानी जरूर रखें, तेज गति से वाहन आदि ना चलाएं। दोस्तों, इस महीने आपको उपाय के तौर पर सूर्य को और बुध को मजबूत करने के उपाय करने चाहिए। आपको रविवार के दिन गुड़ व गेहूं का दान मंदिर में करना चाहिए और बुधवार के दिन गाय को हरा चारा अपने हाथों से खिलाना चाहिए। हरी चीजों का दान करें, हरी सब्जियों का दान करें। हरे रंग का इस्तेमाल इस महीने कम से कम करें। स्टूडेंट के लिए यह महीना काफी शानदार रहेगा। आपको इस महीने किसी भी तरह की बड़ी से बड़ी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ बहुत ज्यादा बेहतर होगी। पारिवारिक रिश्तों से कुछ खटास देखने को मिल सकती है। बिजनेस के बिजनेस करने वालों को इस महीने कामयाबी मिलेगी, लेकिन उनके खर्च इस महीने बढ़ सकते हैं। जॉब करने वालों को इस महीने काम का प्रेशर बना रहेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए उपाय के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें।